तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं range, formatting of the range. हमने इससे पहले रेंज को सिलेक्ट करना सीखा था, रेंज पे किसी तरह की टाइप, किसी तरह की वैल्यू को टाइप करना या असाइन करना सीखा था क्या सर?
राइट।
अब छोटी सी फॉर्मेटिंग के बारे में सीख लेते हैं। तो रेंज के ऊपर कितने तरह की फॉर्मेटिंग होती है? पहला फॉन्ट होता है, दूसरा बॉर्डर होता है, तीसरा अलाइनमेंट होता है और चौथा नंबर फॉर्मेटिंग होता है। कलर फिल होते हैं और उसके बाद कंडीशन फॉर्मेटिंग, कस्टम फॉर्मेटिंग, बहुत सारी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं आप। चलिए कुछ कंसेप्ट मैं आपको सिखाता हूँ, कुछ कंसेप्ट आप खुद रिकॉर्ड करके सीख लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कोई एक data रखता हूँ और data के लिए मैं रैंड बिटवीन का फॉर्मूला अप्लाई करता हूँ ताकि रैंडम कोई data आ जाए। और आज हमारे क्लास में ऐसे दीपक जी नहीं है, बाकी सब तो है ना। हाँ, दीपक जी नहीं है सिर्फ। कॉपी और यहाँ पे वैल्यू पेस्ट। अब मुझे इस पूरे सिलेक्टेड एरिया को फॉर्मेट करना है, तो चलिए इसको हम फॉर्मेट करते हैं। Developer, Visual Basic, insert module, subject. तो हमने यहाँ पे मेरा जो सिलेक्टेड एरिया है ए वन से, जो ए वन से जी थर्टीन लेना है ना, ए वन से जी थर्टीन। आप अपने हिसाब से अपना सिलेक्शन रेंज चेंज कर सकते हैं। जो सिलेक्शन मेथड मैंने बताया था उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं फॉन्ट की। यहाँ पे हम देते हैं font, font dot name equal to Arial. अब मुझे फॉन्ट के कई सारे एलिमेंट इस्तेमाल करने हैं, तो मुझे बार बार यहाँ पे चेंज करना होगा कि font dot size equal to, इस तरह से यहाँ पे font dot colour equal to V V red, इस तरह से हमें लेना पड़ेगा। तो हम ऐसा ना करके हम विथ कमांड यूज करते हैं। तो यहाँ पे देंगे कमांड विथ, स्पेस मारेंगे और यहाँ से नीचे आते हैं। अब मुझे पूरा रेंज रेंज और फॉन्ट देने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ लास्ट का जो हमारा इवेंट है वही देंगे। सिर्फ फॉन्ट डॉट साइज, अपना साइज दे दीजिए, डॉट कलर, और कलर में हम तो खाए तो वीवी रेड ग्रीन ब्लू दे सकते हैं, या आर जी बी मेथड है, मैं आगे बताता हूँ। उसके बाद यहाँ पे बोल्ड करना है तो इक्वल टू ट्रू। अब मैं बोल्ड इक्वल टू ट्रू क्यों किया, बाकी तो हमें कुछ एलिमेंट दे रहे हैं, हमने ऐसा किया क्योंकि हमारे Excel में बोल्ड जो है एक एक ही चीज से अप्लाई होता है, एक ही से डिसअप्लाई होता है, मतलब ये चेकबॉक्स system है। तो जो कमांड एक से अप्लाई होता है एक से उसी से डिसअप्लाई होता है। तो ऐसे केसेस में हम ट्रू एंड फॉल्स देते हैं। जैसे कि इटैलिक भी सेम है, इक्वल टू ट्रू, जैसे अंडरलाइन इक्वल टू ट्रू। तो जो चीज आपको चाहिए फॉन्ट में, जो चीज फॉन्ट में चाहिए उसको रखिए, जो चीज नहीं चाहिए उसको देने की जरूरत नहीं है। और लास्ट में जब मेरा खत्म हो गया तो मैं यहाँ पे एंड विथ कर देता हूँ। तो विथ कमांड आप बहुत सारी जगहों पे देखा होगा मुझे लगाते हुए, तो विथ कमांड लगाने का पर्पस यही होता है। मैं अप्लाई करूंगा तो आप देखिएगा अप्लाई हो जाएगा सारा फॉर्मेटिंग। तो फॉन्ट कैसे अप्लाई करते हैं समझ में आ गया आप लोगों को?
तो इसमें कलर का फॉर एग्जांपल अभी बोल्ड वगैरह अभी पता चला है, लाइक नेम एरियल वगैरह उसमें नाम दिखता है, बट कलर में हमें क्या ऑप्शन है, कैसे पता चलेगा?
हाँ, क्या चीज का ऑप्शन है?
जैसे वीबी रेड लिखा आपने।
हाँ, तो देखिए कलर जो है बताता हूँ आपको। आप चलिए किसी पर्टिकुलर सेल का बैकग्राउंड कलर देता हूँ, जैसे कि ए वन से लेके जी वन तक का। तो कलर कंसेप्ट समझाता हूँ क्या है। <clears throat> Range ए वन से लेके G one dot interior dot colour. तो बैकग्राउंड करने के लिए इंटीरियर डॉट कलर, और यहाँ पे दो चीजें कर सकते हैं, जैसे V V red green blue magenta श्याम ऐसे दे सकते हो, या दूसरा तरीका यहाँ पर है R G B, R G B red green blue, और रेड ग्रीन ब्लू के नंबर्स आप दे सकते हो। तो नंबर्स कहाँ से पता चलेंगे आपको, जैसे कि यहाँ पे आएंगे मोर फील्ड पे आते हैं, और यहाँ से कस्टम है ना, तो जो कलर सेलेक्ट करते हो यहाँ पे आप जैसे दो सौ तीस, एक सौ छियानवे, दो सौ आठ, तो ये नंबर आपको यहाँ देने हैं दो सौ तीस comma one nine six comma two zero eight, तो आपका कलर अप्लाई हो जाता है। और तीसरा तरीका है रेंज ए वन से G one dot interior dot colour index is equal to, यहाँ पे नंबर होता है जीरो से पचपन तक का, तो एक वीबीए का एक कलर इंडेक्स है। आप देखना चाहोगे कलर इंडेक्स कौन कौन है तो उसको आपको help पे दिखना पड़ेगा।
हाँ जी, यही पूछ रहा था मैं।
हाँ, तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, इसमें आ जाता था कलर इंडेक्स प्रॉपर्टी, ये रहा। समझ में आया सर? तो ये आपका एक से लेके छप्पन तक का कलर है, इसमें से जो नंबर डालोगे वो कलर आपका होगा। जैसे मैं, मैंने पांच डाला हुआ है तो आप मेरे Excel सीट पे देखिए ब्लू कलर हुआ, क्योंकि पांचवें नंबर पे ब्लू है। तो आपको ये system याद रखने पड़ेंगे। लेकिन फिर भी आपका कंफ्यूजन हुआ तो एक लास्ट ऑप्शन हमारे पास तो है ही कि हम यहाँ से रिकॉर्ड करेंगे माइक्रो, और फिर हम अपना जो कलर अप्लाई करते हैं, जैसे मैं कलर मान लीजिए मैं ए अप्लाई करता हूँ, तो मुझे इसकी वीबीए Programming में पता चल जाएगा इसको मॉड्यूल्स में कि हमने क्या अप्लाई किया कलर। देखिए ये रहा कलर, सॉरी
सेम ही फॉन्ट कलर का भी होगा ना, उसका अलग है।
हाँ फॉन्ट फॉन्ट का ही है, सारा सारा कलर एक ही होता है, कलर system ऑटोमेटिक है। अब यहाँ पे देखिए क्या है, अब देखिए इंटीरियर में क्या क्या होता है।
अच्छा।
हमने आपको जस्ट इंटीरियर में कलर दिखाया था ना, कलर के तीन चीजें दिखाए थे कि हम colour interior dot colour और V V red colour R G B और इंटीरियर कलर इंडेक्स के तीन तरीके बताए थे। अब जब आप इंटीरियर में और क्या होता है, पैटर्न, पैटर्न में हमने दिया दिया हुआ excel सॉलिड। अब excel सॉलिड के क्यों दिया हुआ है, क्योंकि जो कलर आप लेते हैं, यहाँ राइट क्लिक करके अगर आप फॉर्मेट सेल के फिल ऑप्शन में जाते हैं, ठीक है ना, यहाँ पे कलर पैटर्न दिख रहा है आपको, तो सॉलिड कलर हमने लिया हुआ है। पैटर्न स्टाइल क्या होना चाहिए ये दिख रहा है आपको। तो हर चीज का नेम है जो रिकॉर्ड करने से आपको मिल जाएंगे, फिल इफेक्ट वगैरह है वो सब आपको रिकॉर्ड करने से मिल जाएंगे। तो वही है आपका पैटर्न सॉलिड है, कलर इंडेक्स नंबर ऑटोमेटिक है, थीम कलर ये आपका Excel theme colour light true है क्योंकि जो कलर आप थीम लिया था वो उसका नाम है, और यहाँ पे थीम का शेड जो कि एक पर्टिकुलर नंबर है, ये नंबर आपको लिखना पड़ेगा, और पैटर्न थीम सेट जीरो है। तो ये चीजें कलर के लिए होता है, राइट। लेकिन इतना हम लोग करते नहीं है, हम जस्ट लोग अपना जो है ये इंटीरियर डॉट कलर दे देते हैं ताकि वो सॉलिड कलर ले लेता है, ठीक है। अब कलर के बाद आता है बॉर्डर की बारी, तो मुझे इसमें बॉर्डर लगाना है, तो मैं यहाँ पे दूंता हूँ रेंज ए वन से लेके G thirteen dot borders. Borders में अगर मान लीजिए मुझे ऑल बॉर्डर करने हैं तो मैं डायरेक्ट लिख दूंगा borders dot line style equal to Excel continuous या फिर वन हम लिख सकते हैं, तो ऑल बॉर्डर वो अप्लाई कर देता है। लेकिन लेकिन क्या है कि बॉर्डर में हम भी हम करते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट सेल। अब यहाँ बॉर्डर में अभी अलग अलग भी होते हैं, तो इसको समझने के लिए हम रिकॉर्डिंग करते हैं, फिर समझाता हूँ आपको कि क्या है। तो बॉर्डर में मैंने इसको, अब यहाँ से बॉर्डर की लाइन स्टाइल है, अगर आप जो लाइन स्टाइल लोगे वो लाइन स्टाइल का आपका वहां पे ये होगा।
ये हमने ले लिया हुआ है। अब देखिए इसकी रिकॉर्डिंग क्या बनती है, यहाँ देखिए सबसे पहले ऊपर देखिए, सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि जो बॉर्डर लगा हुआ है उसको इसने हटाया, राइट। अब यहाँ पे देख रहे होंगे कि मैंने कोई ब्रैकेट में जब मैंने अप्लाई किया था, विथ कमांड लगा दिया इसने, हमने जब बॉर्डर अप्लाई किया था तो हमने कोई ब्रैकेट में नहीं लिखा था। तो ये ब्रैकेट में पोजीशन होता है कि आप लेफ्ट साइड का, अप साइड का, किस साइड का बॉर्डर लेने चाहते हो, उसकी लाइन स्टाइल क्या है, तो कंटिन्यूअस मतलब कि जिसे हम लोग नॉर्मल देखते हैं वो हुआ। कलर इंडेक्स ऑटोमेटिक है, थिन शेड, और इसकी जो वेट विड्थ है वो ठीक मतलब कि पतला है। और यहाँ पे देखिए हमने डैश ले लिया, मतलब कि डैश हो गया, मतलब डॉट डॉट जो था वो हमारा वो डैश हो गया। और यहाँ पे थीन ही है। यहाँ पे देखिए ये Excel कंटिन्यूअस है, लेकिन इसकी बॉर्डर की साइज जो है वो ठीक है, मतलब कि मोटा है। और यहाँ पे Excel की विड्थ की साइज मीडियम है और ये हमारा डबल है, डबल लाइनिंग थी ना सर, लाइन स्टाइल डबल, और यहाँ पे वो ठीक है, मीडियम है डैश डॉट्स में। तो ये आपकी बॉर्डर की साइज है। तो मतलब कि आप यहाँ पे देखिए inside vertical, inside vertical, एक लेफ्ट, एक राइट, बॉटम, टॉप, ऐसे बॉर्डर जो हमारा चारों तरफ का बॉर्डर होता है उसको वन बाय वन लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपने ब्रैकेट में कुछ नहीं दिया तो फिर वो कंटिन्यूअस पूरे बॉर्डर लगाएगा। आप लोग ट्राई करके देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। तो हमने फॉन्ट कर लिए, हमने फिल कर लिया, हमने बॉर्डर कर लिया। अब आता है बारी अलाइनमेंट की। तो अलाइनमेंट किसी भी एरिया पे अगर आप कोई अलाइनमेंट अप्लाई करते हो तो देखिए क्या आता है। ये रहा अलाइनमेंट। अलाइनमेंट में हमारे पास है Excel horizontal alignment, Excel centre. तो यहाँ पे Excel सेंटर के जगह पे आप लेफ्ट राइट डाल सकते हो, Excel left, Excel right, Excel centre. मतलब ये ऊपर ये होता है ना हमारा, इसका इस्तेमाल करने का। और नीचे आपका आता है वर्टिकल अलाइनमेंट में Excel बॉटम, मतलब कि हमारा ए है, इसमें बॉटम, मिडल एंड टॉप तीन होते हैं, तो इसके जगह पे तीनों लिख सकते हैं। रैप टेक्स्ट करना है या नहीं करना है, यहाँ पे रैप टेक्स्ट है, करना है तो ट्रू, नहीं तो फॉल्स। और इंटेंशन जीरो मतलब कि हमने कोई एंगल नहीं बढ़ाई है, अगर एंगल बढ़ाएंगे तो हमें उसका कितना डिग्री बढ़ाना है इसका होता है ऐड इंडेंट। जो हम यहाँ इंडेंट देते हैं, देना है तो ट्रू, नहीं देना है तो फॉल्स, और देना है तो कितना देना है, आगे की तरफ प्लस में, पीछे की तरफ माइनस में। और shrink to fit, shrink to fit मतलब क्या हुआ कि <clears throat> जो हम श्रिंक टू फिट करते थे कि जितना बड़ा कॉलम की साइज है उतने में आ जाए। और यहाँ पे Excel merge equal to false, merge cell equal to false. अगर मर्ज करना है तो ट्रू, अदरवाइज फॉल्स, या मर्ज करना है तो डायरेक्ट सिलेक्शन डॉट मर्ज भी लिख सकते हैं। तो ये हमारे हो गए अलाइनमेंट, राइट सर। अब अलाइनमेंट के बाद बारी आती है नंबर फॉर्मेटिंग की, जैसे डेट वगैरह डालना है तो कैसे डालेंगे, तो उसके लिए आपको कस्टम फॉर्मेटिंग वाली क्लास को याद करना पड़ेगा। G thirteen dot number format, और यहाँ पे आप फॉर्मेट के तरह से मान लीजिए कि अगर आपको डेसिमल पॉइंट देना है तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो, अगर आपको परसेंटेज देना है तो यहाँ पे परसेंटेज का सिंबल दे दीजिए। अगर आपको डेट का फॉर्मेटिंग देना है तो D D slash M M M slash Y Y, जो कि आपने कस्टम फॉर्मेटिंग में अप्लाई किया था आशीष जी, वो यहाँ पे देते हैं। मतलब जी यहाँ नंबर फॉर्मेट के अंदर जो कोड होता है ना हमारा, ये जो कोड होता है कस्टम में, ये कोड आपको डालने होते हैं, तो इसका इस्तेमाल होता है।
हाँ जी सर।
अब <clears throat> हमने फॉर्मेटिंग सारे सीख ले, फॉन्ट सीख लिया, बॉर्डर सीख लिया, अलाइनमेंट सीख लिया, फिल कलर सीख लिया, नंबर फॉर्मेटिंग सीख ली। अब बात करते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग की। कंडीशनल फॉर्मेटिंग कैसे अप्लाई करेंगे, तो चलिए मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग एक सिलेक्टेड एरिया में अप्लाई करके बताता हूँ कि मुझे अगर हाईलाइट डुप्लीकेट करना हो तो क्या कोड बनेगा। तो हमने रिकॉर्ड कर लिया है, अब उस कोड को समझ लेते हैं एक बार। ये रहा आपका कंडीशनल फॉर्मेटिंग, यहाँ पे यहाँ पर selection format condition add unique value, ठीक है। उसके बाद selection dot format selection format condition dot count और सेट प्रॉपर्टी। हालांकि इसको आ, इसको देने की जरूरत नहीं है, लेकिन दे सकते हैं आप। और यहाँ पे इसकी फॉर्मेटिंग है, यहाँ पे फॉन्ट की फॉर्मेटिंग है और यहाँ पे उसकी बैकग्राउंड की फॉर्मेटिंग है।
ठीक है, मतलब इसमें कंडीशन फॉर्मेटिंग के दो पार्ट होता है। एक पार्ट होता है कि आपका कंडीशन अप्लाई होता है, दूसरा आपका होता है उस पर कनेक्शन होता है। तो ये जो दिया गया है ये प्रॉपर्टी सेट कर देता है ताकि नीचे हम वन कंडीशन वन पे लेके चले। ये ये लाइन कब ऐड होती है, जब हमारे पास बहुत सारे कंडीशन होते हैं। तो अगर एक कंडीशन है तो इसको देने की जरूरत नहीं है।
सर ये जो वन लिखा आ रहा है it मीन्स ये कोई सीक्वेंस है, पहली कंडीशन है।
हाँ हाँ, पहली कंडीशन
तो ऐसे कैसे हम कह सकते हैं, मतलब टू थ्री फोर हो तो इसी के साथ कॉमा लग के आएगा या अलग अलग लाइन होगी इसकी?
तो अलग अलग देना पड़ेगा सर आपको,
ओके ओके।
ठीक है ना। जब पांच है, अगर मैं पांच है तो पांचों को अलग अलग देना पड़ेगा आपको।
तो जनरली हम ऐसे मैक्रो रिकॉर्ड करके चेक कर सकते हैं।
हाँ चेक कर सकते हैं सर, क्योंकि कोड नहीं दे रहा है तो क्यों खामखा हम अलग से कुछ करें, बस उसी कोड को
सर ये
बोलिए,
सर ये जो, जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं इसमें जो कोड्स आ रहे हैं मतलब स्टैंडर्ड कोड है, ऐसे ही यूज करते हैं कि इसके अलावा भी कोई कोड होता है?
यही कोड यूज करते हैं। हमने भी तो आपको देखिए बिथ कमांड दिखाया था, हमने भी आपको बताया कि बिथ कमांड क्या होता है, होता है ना सर यहाँ पे
ओके। हाँ हाँ हाँ।
बस। पर यहाँ पे क्या होता है कि हम अननेसेसरी चीज नहीं देते। जैसे यहाँ पे देखिए कि हमने जस्ट क्या किया था, मर्ज किया था, तो उसने मर्ज के साथ साथ ये सारी चीजें भी दे दी है। हम लिखते समय नहीं इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम सिर्फ मर्ज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। सिंपल सी बात है ना कि मान लीजिए कि आपको मौखिक रूप से बॉस से छुट्टी मांगना हो तो बॉस को यही बोलेंगे ना कि बॉस कल छुट्टी चाहिए। लेकिन इसी चीज को अगर आप पेपर पे एप्लीकेशन देना हो तो आप क्या लिखेंगे, सेवा में श्रीमान, क्या, और पूरी सी पूरी एकदम को फॉलो करोगे आप। लेकिन क्या बोलते समय फॉलो करोगे कि सेवा में श्रीमान मुझे छुट्टी चाहिए, या भी जो भी होता है। कोई बात होती है कि जब ये लैंग्वेज, जब ये रिकॉर्ड होता है तो अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज को यूज करता है, लेकिन जब हम कोड करते हैं तो समझिए कि आम बोलचाल की भाषा को हम कोड करते हैं।
नहीं नहीं वो तो
जो जरूरत हुआ वही लिया, जो जरूरत नहीं है उसको लेने की जरूरत नहीं, नहीं लेते हैं।
नहीं तो म- म- सर जैसे
लेकिन रिकॉर्ड पर बोलिए,
कंडीशनल फॉर्मेटिंग का भी रिकॉर्डिंग किया तो जो लंबा लंबा कोड आया था तो वो हमें अगर कहीं लिखना होगा तो लिखना ही पड़ेगा कि उसके अलावा कोई शॉर्ट फॉर्म है?
हाँ, लिखना नहीं लिखना ही पड़ेगा आपको।
ओके।
आपको कंडीशन अप्लाई करने के लिए भी इसी तरह से लिखने पड़ेंगे, फॉर्मेटिंग देने का इसीलिए। हाँ, इसमें जैसे कि देखिए कि इसने फॉर्मेटिंग में फॉन्ट कलर वगैरह दे दिया है, आपको जरूरत नहीं है तीन सेट तो आप नहीं लिखेंगे या आप नहीं लिखेंगे।
ठीक है ना। ये जो आपका पैटर्न इंटीरियर है, हम हम डायरेक्ट जो है इस पे इस तरह से लिख देंगे, यहाँ पे interior dot colour equal to B B red, हम इस तरह से लिख देंगे, समझे। हम फॉन्ट नहीं देंगे, जरूरत नहीं है तो बस यही होगा। मतलब कि अननेसेसरी चीज को हम नहीं लिखेंगे, जो हमकी जरूरत नहीं है, जो देना है वही लिखेंगे, बाकी वो डिफॉल्ट खुद ब खुद उठा लेगा। तो आप लोग जो है फॉर्मेटिंग के वीवीए कोडिंग की मदद से कोई ऐसा फॉर्म फॉर्मेट बना के दीजिए, जैसे कोई फॉर्म हो गया या किसी office का रिपोर्ट फॉर्मेट हो गया, कुछ ऐसा बना के दीजिए सर, ठीक है, जो क्लिक करते हैं वीबीए से बन जाए। उसमें कुछ कोड आप कीजिएगा, कुछ कोड आप इससे लीजिएगा, रिकॉर्डिंग से लीजिएगा, लेकिन रिकॉर्डिंग से लिए कोड को समझिएगा जरूर, पूरी तरह से रिकॉर्डिंग में डिपेंडेंट नहीं रहिएगा।
सर अगर जैसे हम एक ही सिलेक्शन पे मल्टीपल कंडीशन अप्लाई करते हैं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा?
हम्म वही sequence number one two three हो जाएगा, अभी था ना इसमें ब्रैकेट में वन टू थ्री, आशीष जी ने पूछा था, वही पहले के लिए पहला, दूसरे के लिए दूसरा, तीसरे के लिए तीसरा, ऐसे हो जाएगा क्या?
मतलब जैसे हाँ हाँ हम्म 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 तो मतलब जैसे rule rule one rule two rule three है, वैसे न्यू रूल में जाके हम करते हैं।
हाँ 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 हाँ
ओके।
ठीक है।
सर एक चीज़ और है सर, जनरली जैसे आप कोड लिखते हो ना तो आप ब्रैकेट या स्पेस देते हो तो आपकी वो चीज़ें ड्रॉप डाउन में दिख जाती हैं, पर सर कई कई बार हमारे में ना वो दिखता नहीं है
हाँ हाँ हाँ, कई बार नहीं दिखेगा, जैसे कुछ कोड सिलेक्शन, कुछ ऑब्जेक्ट हैं जो जो जिसके अंदर ऑटो सजेशन नहीं आता है, जैसे जैसे कि आपको सीट के नहीं, सीट हो गया उसके अंदर नहीं आता है, जैसे कि आपका सिलेक्शन के अंदर नहीं आता है, आपका एक्टिव वर्क एक्टिव शीट के अंदर नहीं आता है, तो बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट है जिस, जिसका ऑटो सजेशन नहीं आता है सर, वो मैनुअली लिखना पड़ता है।
मैनुअली। बट सर जैसे एक बार लिख दिया हमने, उसके बाद कोई मान लो गलती हो गई, मैं उसको बैक स्पेस जाके फिर से लिखना चाहता हूँ डॉट करके, वो उसके बाद कई बार वो उसके लिस्टिंग नहीं दिखाता है।
हम्म हम्म हाँ कुछ है उसका लिस्टिंग का कुछ नियम है सर, वो नियम पे चलता है।
ये
आपको जब जैसे जैसे आप जैसे जैसे आप लिखेंगे वैसे जैसे आपको समझ मैक्रो टाइप करेंगे समझ में आता जाएगा। तो <clears throat> Formatting formatting का एग्जांपल दीजिए, और कल हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कंडीशंस।
ठीक है सर।
कल से आपकी कंडीशन स्टार्ट होगी,
सर कौन सी कंडीशंस, मतलब if if condition?
if condition, Right, ठीक है।